साथियों नमस्कार, आज मैं आपके सामने एक बेहतरीन और नया वीडियो लेके आया हूँ। ये देखिए, ये जो बोलस दिखाई दे रही है डी वर्म टोटल नाम से आती है। इसका फार्मूला भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑक्सीक्लोजानाइड एंड लिवामिसासोल एचसीएल बोलस के नाम से आता है। ये देखिए, इस तरीके की बोलस आती है। तो इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी डिटेल से देने वाला हूँ, तो आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को पूरा देखें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। देखिए, हम बात करते हैं इसके अंदर जो फार्मूला पाया जाता है, ये एक नया फार्मूला है जिसके अंदर ऑक्सीक्लोजानाइड एंड लिवामिसासोल एचसीएल बोलस के नाम से ये आती है। यह फार्मूला पाया जाता है। तो हम बात करते हैं इस फार्मूले का प्रयोग हम कौन-कौन सी डिजीज़ में कर सकते हैं, कौन से पशुओं में कर सकते हैं और कौन से पशुओं में इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। देखिए, बात करते हैं हम पशुओं की deworming की। तो हम जैसे कि नाम से स्पष्ट है डीवर्म टोटल, तो deworming में हम इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, deworming में हम बहुत सारी बोलस का प्रयोग करते हैं, पर उससे सही से deworming नहीं हो पाती है। इस बोलस के अंदर ऐसा फार्मूला है, तो आप यदि पशुओं की deworming करवाना चाहते हैं बड़े पशुओं में, तो आप ये बोलस ले सकते हैं, क्योंकि एक बेहतरीन फार्मूले के साथ है और इससे संपूर्ण deworming हो जाती है। पेट के अंदर जितने भी कीड़े पाए जाते हैं उनको पूरी तरीके से ये निकाल देती है, तो इसका बेहतरीन प्रयोग देखने को मिला है। यदि पशुओं को गले में गठान हो जाए उसमें भी आप दे सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं लीवर फ्लूक्स। लीवर फ्लूक्स इसी बोलस के द्वारा ठीक होती है। इसी फार्मूले के द्वारा आप लीवर फ्लूक्स को ठीक कर सकते हैं। तो लीवर फ्लूक्स वाले पशुओं में आप इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं पशुओं को यदि इन्फेक्शन लग जाए, गोबर का बंद लग जाए, तो गोबर बंद खोलने के लिए आप इस बोलस से पशुओं की deworming करवा सकते हैं। यदि आप इससे deworming करवाएंगे तो इसका बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये बंद को खोल देगा और बहुत ही जल्दी हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो पशुओं का यदि कितने ही दिनों से बंद लगा हुआ हो, गोबर बंद हो, उस कंडीशन में भी आप इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। यदि पशुओं को हम दाना चारा अचानक से चेंज कर रहे हैं, उसके पहले भी आप इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। यदि पशुओं का अचानक दूध कम हो जाता है, उस कंडीशन में भी आप इस बोलस का प्रयोग करना है, उसमें हमें इस बोलस का प्रयोग करना है।
बहुत सारे पशुओं में क्या रहता है, अचानक से दूध का फैट कम हो जाता है, उस कंडीशन में भी हमें पशुओं की इस बोलस से deworming करवानी है। आप देखेंगे कि आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस तरीके से आप किसी भी तरह की deworming करवाने के लिए बड़े पशुओं में इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि एक बेहतरीन डीवर्म है और पशुओं की संपूर्ण deworming हो जाती है और इससे पशुओं में कोई साइड इफ़ेक्ट भी देखने को नहीं मिलता है। अब हम बात करते हैं इस बोलस के डोज की, तो यह बोलस बड़े पशुओं में हम पूरी खिला सकते हैं और तीन साल के छोटे पशुओं में हम इसका प्रयोग आधी बोलस के हिसाब से कर सकते हैं। इस तरीके से इस बोलस का प्रयोग करना है। अब हम बात करते हैं प्रेग्नेंट पशुओं में इस बोलस का प्रयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो गाभिन पशुओं में यह बोलस पूरी तरीके से सुरक्षित है, आप गाभिन में इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। गाभिन में इसके कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा और ना ही एबॉर्शन होगा। इस फार्मूले से आप पशुओं की deworming गाभिन पशुओं में भी करा सकते हैं, दुधारू पशुओं में भी करवा सकते हैं। लगभग लगभग हर पशुओं में आप इस बोलस से deworming करवा सकते हैं, क्योंकि इसके अभी तक कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है और न पशुओं को इससे कोई नुकसान होता है। खिलाने में भी आसान है और इसका फार्मूला भी बेहतरीन है, तो आप इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस बोलस से यदि पशुओं की deworming करवाते हैं तो इससे पशुओं की पूरी deworming हो जाती है। यदि आपके पशुओं में पशु का शरीर नहीं बन रहा है, कमज़ोर होता जा रहा है, उस कंडीशन में आप इस बोलस से deworming करवाइए, आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। जो पशु दुबला पतला है उसका शरीर बनने लगेगा। तो आप इसका प्रयोग करके देखिए, आपको हर तरह की डिजीज़ में deworming में बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा और इसकी deworming करवाना भी आसान रहती है और बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस तरीके से आप इस बोलस से पशुओं की संपूर्ण deworming करवा सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।